Hello to everyone, I welcome you all on Abhimanu IAS YouTube channel and आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे फर्स्ट वीक ऑफ September के important current affairs Punjab specific as far as the prelims और मेंस are concern, उसके पर्सपेक्टिव से हम लोग हर न्यूज को एनालिसिस करेंगे। ठीक है, so let's begin with the session. जो हमारा पहला जो इंपॉर्टेंट न्यूज है that is related to farm loan waiver. तो आपको पता है कि ये it is a very evergreen topic, तो कुछ ना कुछ इसके रिलेटेड हमें न्यूज़ uh, में मिल, मिलता ही है। और पंजाब में भी अभी रिसेंटली इसके रिलेटेड डिसीजन लिया है that Punjab गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया है 590 crore waiver for the landless farmers and workers. So 590 crore का एक बेनिफिट uh, दिया जाएगा जिन लोगों ने, uh, कौन से लोगों ने, जो लैंडलेस फार्मर्स है, वर्कर्स है, जिन्होंने लोन लिया है, तो उसमें उनको बेनिफिट मिलेगा, उनका जो लोन है उसको माफ किया जाएगा टू अ पर्टिकुलर एक्सटेंट। ठीक है, so let's talk about certain something related to this news कि इसमें कौन-कौन से लोग हैं जो बेनिफिट उठाएंगे। इसमें है लैंडलेस फार्मर्स हैं, इसमें है फार्म लेबरर्स है और इसमें है एससी और बीसी बेनिफिशरीज। तो एससी बीसी बेनिफिशरीज होंगे, फार्म लेबरर्स होंगे और लैंडलेस फार्मर्स होंगे जिनको ये बेनिफिट मिलेगा। अब ये जो बेनिफिट है ये कितना मिलेगा? ये मिलेगा अप टू 20,000 पर बेनिफिशरी, तो लगभग 20,000 का माफ उनको जो है लोन माफ मिल जाएगा हर बेनिफिशरी को जो इस कैटेगरी के अंदर आता है, राइट। और इसके अलावा हम लोग बात करते हैं कि ये लोन कहाँ से लिया होगा। अगर कोई बेनिफिशरी जो मेंबर है पीएसीएस का, पीएसीएस का मतलब है member of primary agriculture cooperative society, इसका मेंबर होगा और उसने लोन लिया होगा डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक से, तो उसको ये फैसिलिटी मिल सकती है, उसको ये बेनिफिट मिल सकता है। करेक्ट हो गया। चलो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसके अलावा कि लगभग ये जो 590 करोड़ का जो बेनिफिट है, इसमें अगर थोड़ा सा हम लोग डेटा पे जाएं, data is not very very important for us, but फिर भी एक बार पढ़ लेंगे कि जितना भी है 520 करोड़ का ये जो बेनिफिट होगा ये 2.85 लाख लैंडलेस फार्मर्स एंड लेबरर्स को मिलेगा और बाकी जो जितना भी बचा हुआ है 70 करोड़ वो बेनिफिट मिलेगा 7600 बेनिफिशरीज को जो एससी और बीसी कैटेगरी के हैं। ठीक है, सो इस तरीके से वो पूरा का पूरा जो आ, पैकेज है वो इन कैटेगरी के लोगों को दिया जा रहा है, इस ग्रुप को दिया जा रहा है, इस इस तरीके से दिया जा रहा है। तो इस पे एक प्रीलिम्स का सवाल बिल्कुल पूछ आ, बन सकता है स्टेटमेंट की फॉर्म में कि कितना बेनिफिट दिया जाएगा, अप टू 20,000 रुपीस दिया जाएगा हर बेनिफिशरी को। इस तरीके से कौन से कैटेगरी के लोग इसके अंदर इन्वॉल्व हो सकते हैं, ठीक है, बेनिफिट उठा सकते हैं, तो ऐसा ऐसा सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं जो फार्म लोन वेवर का पूरा हिस्ट्री है वो कहाँ से शुरू होता है, because ये न्यूज़ के अंदर रहता है और इसके ऊपर कुछ ना कुछ पॉलिटिकल इश्यूज, पॉलिटिकल पार्टी के अपने मैनिफेस्टो में ये होता है और इसके बहुत सारे रिपरकशंस भी होते हैं, कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। इसके पीछे रैशनल क्या है कि गवर्नमेंट हमेशा इस तरीके से करने की कोशिश करती है तो उनका क्या स्टैंड होता है और इससे इम्पैक्ट क्या पड़ता है, वो सारी चीज़ें हम लोग अभी देखते हैं कि कैसे वो सारी चीज़ें हमें देखनी है। देखिए, अगर हम लोग हिस्ट्री करें, हिस्ट्री मतलब अभी रिसेंट जो हिस्ट्री है, ये जो फार्म लोन वेवर का ये जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है। ये कॉन्सेप्ट जो है शुरू हुआ एक्चुअली ऑल इंडिया लेवल पे शुरू हुआ था नाइनटीन नाइंटीज़ पे, ठीक है। 1990 में पहली बार क्या हुआ कि वीपी गवर्नमेंट थी 1990 में, उन्होंने पहली बार first nation wide farm loan waiver का एक अनाउंसमेंट कर दिया था, ठीक है। और वहां पे बहुत सारे लोगों को बेनिफिट मिला और लगभग जो सरकारी खजाने से लगभग लगभग दस हजार करोड़ का एक तरीके से सरकारी खजाना जो है यूज किया गया दस हजार करोड़ का। तो पहली बार 1990 में ये कॉन्सेप्ट लेकर आए और फिर एक तरीके से उस टाइम पे तो एक, एक बहुत ही जेन्युइन इंटेंशन थी कि वहाँ के जो उस टाइम पे जो लोग थे वो किसान थे, बड़े ही मुश्किल हालात में थे, तो they were not able to pay their loan. तो इसीलिए थोड़ा बहुत एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस से बचने के लिए इस तरीके से गवर्नमेंट ने स्टेप उठाया था। उसके बाद क्या हुआ, फिर बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट ने भी इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करना शुरू कर दिया। और फिर उसके बाद 2008 की बात करें तो 2008 में agricultural debt waiver and debt relief scheme, तो ये स्कीम जो है वो है एग्रीकल्चरल डेप्ट वेवर एंड डेप्ट रिलीफ स्कीम, ये इंप्लीमेंट किया गया। उस टाइम पे यूपीए गवर्नमेंट थी, 2008 का टाइम है, उस टाइम पे ये इंप्लीमेंट किया गया, जिसमें लगभग लगभग 71,680 करोड़ रुपीस का खर्चा आया था, मतलब कि गवर्नमेंट को अपने खजाने से देना पड़ा ताकि लोगों का जो फार्म है, लोन है वो माफ हो, ऋण जो है वो माफ हो, ठीक है। उसके बाद आपको देखने को मिलता रहेगा बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट्स ऐसे ऐसे मेजर्स उठाती रहती है, ठीक है। अब ये पूछा भी जाता है कि ये जो फार्म लोन वेवर का जो ट्रेंड है, is it a is it a opportunist या फिर एक जिसे कहते हैं ना कि पॉपुलिस्ट मेजर, किसी को वोट बैंक पॉलिटिक्स खींचने के लिए, वोट बैंक पॉलिटिक्स का एक सबसे ज़बरदस्त टूल बोला जाता है कि आप फार्म लोन वेव कर दीजिए, वेव ऑफ कर दीजिए, है ना। तो ये एक स्टेटमेंट है जिसके ऊपर आप लिख सकते हैं कि ये है कि नहीं है, आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट फॉर, ये पूछा जा सकता है, इसके ऊपर पॉइंट्स आपके होने चाहिए, ठीक है। सो अभी हम लोग बात करते हैं कि रैशनल क्या है। देखिए, अगर हम लोग और भी एक और इससे पीछे जाए ना, और इससे पीछे जाए और हिस्ट्री में देखें तो पहली बार रिकॉर्डेड जो हमें एविडेंसेस मिलते हैं ना, रिकॉर्डेड एविडेंसेस की एक राजा ने अपने प्रजा के लिए फार्म लोन दिया, मतलब लोन्स दिया, एज अ कर्जा दिया, तो वो हमें देखने को मिलता है तुगलक के टाइम्स पे, that is Mohammad bin Tughlaq. So Mohammad bin Tughlaq के टाइम पे हमें पहली बार रिकॉर्डेड मिलता है evidence of providing the loan, ठीक है, providing the loan. But loan को माफ करने का हमें इंस्टेंस कहां पे मिलता है पहली बार, वो मिलता है हमें फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे। फिरोज शाह फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे हमें ये इंस्टेंस देखने को मिलता है। ओके, सो ये थोड़ा सा एक, अ, अ, पॉइंट है जो मैंने आपको एक्स्ट्रा बताया कि, अ, मोहम्मद बिन तुगलक ने लोन दे दिया because वहां पे लोगों को ज़रूरत थी लोन की, तो उन्होंने पैसा उठाया और अपना काम करना शुरू कर दिया। लेकिन फिर कुछ टाइम निकला और उसके बाद जो है लोन, अ, वो लोग नहीं दे पा रहे थे क्योंकि बहुत सारा भुखमरी और बहुत सारे, अ, नेचुरल कैलेमिटीज़ हो गई, और इसकी वजह से फिर फिरोज शाह तुगलक जब आए तो उसके बाद क्या हुआ कि वो जो लोग थे उन्होंने बेसिकली लोन देने से मना कर दिया। एंड then फिरोज शाह तुगलक ने ये डिसाइड किया कि मैं चलो लोन को माफ़ करा देता हूँ, माफ़ कर देता हूँ, ठीक है। तो ये यहाँ से इंस्टेंस शुरू होता है, ये यहाँ से शुरू हुआ। और हमने ये देख लिया कि नाइनटीन नाइंटीज़ के टाइम पे पहली बार ऑल इंडिया लेवल पे लोन जो है वो, अ, माफ़ किया गया और 2008 के टाइम पे भी लोन माफ़ किया गया था, करेक्ट। उसके बाद बहुत सारी गवर्नमेंट है जो अपने लेवल पे करती रहती है ये लोन माफ़ी का काम, ठीक है। अब रैशनल ये है गवर्नमेंट का, या बोला जाता है, तर्क ये दिया जाता है कि हमारा जो देश है that is a agricultural economy, जहां पे आपको 85% जो लोग होंगे, अ, अ, किसान होंगे, वो, अ, स्मॉल और मार्जिनल कैटेगरी के किसान होंगे, जिनके पास, अ, ज़्यादा से ज़्यादा एक से, अ, एक से दो हेक्टेयर की होल्डिंग हो गई लैंड की, दैट्स इट। और साथ ही साथ उनके पास जो है बेसिक इनपुट्स जो होते हैं वो भी बहुत कम होते हैं। और आपको पता है ये इशू जो है बहुत ही ज़्यादा लाइमलाइट में रहता है हमेशा, मैकेनाइजेशन ऑफ फार्मिंग, ठीक है। तो mechanisation of farming still, uh, uh, not yet achieved, uh, in India, अभी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मैकेनाइजेशन ऑफ फार्मिंग की। एक और कॉन्सेप्ट है, एक और मुद्दा है जो, अ, चलता आ रहा है, that is ये जो फार्मर प्रोटेस्ट हुआ है उसमें ये मुद्दा बहुत हाईलाइट हुआ था, फेमिनाइजेशन इन इंडियन एग्रीकल्चर। तो I hope आपने इसके ऊपर पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो कमेंट में बताइएगा, मैं डेफिनेटली इसके ऊपर कुछ ना कुछ कंटेंट लेकर आऊंगा जो आप यूज कर सकते हो अपने जीएस के अंदर। तो फेमिनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर ये भी देखा जा रहा है और मैकेनाइजेशन इन एग्रीकल्चर ये देखा जा रहा है, बट इसका पेस बहुत कम है, राइट। सो आप, आपको पता है कि 85% हमारा स्मॉल और मार्जिनल फार्मर है, ठीक है। सो, uh, क्रेडिट देना इनके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि, uh, लोन देना इनके लिए बहुत ज़रूरी है, तभी ये अपनी प्रॉपर प्रोडक्शन कर पाएंगे और अपने डे टू डे एक्सपेंसेस को संभाल पाएंगे, ठीक है। अब एक्चुअली इनको लोन दे दिया जाता है बट इनकी इतनी कैपेसिटी हो नहीं पाती इन रिटर्न कि ये लोन को वापस कर पाए। क्यों? बिकॉज हमारा जो एग्रीकल्चर है that is monsoon based agriculture, so everything is based on agriculture, monsoon, correct. And, uh, uh, when they are not in a capacity, uh, to pay back the loan, ठीक है, तो because of whatever the reason, चाहे क्रॉप फेलियर है, चाहे व्हाटएवर द रीजंस, तो फिर अल्टीमेटली उनके पास ऑप्शन यही रहता है, अ, जो हमने देखा भी है महाराष्ट्र में ऐसे इंस्टेंसेस बहुत सारे होते हैं।
ये बहुत ऑफिशियल रिपोर्ट्स ने ये कंफर्म किया है। तो that would lead to a farmer suicide, that would lead to a farmer suicide. So इस चीज़ को, ये जो डेटा है, ये जो फिगर्स होते हैं, ये बहुत ही इमेज ख़राब करते हैं एक स्टेट की। सो अल्टीमेटली ये डिसीजन लिया जाता है गवर्नमेंट के through that farm loan waive करके एड्रेस this humanitarian crisis को एड्रेस किया जा सकता है। लेकिन ऑब्वियसली इसको हम एज अ परमानेंट ऑप्शन नहीं ले सकते, हमें बहुत सारे स्ट्रक्चरल चेंजेस करने की ज़रूरत होती है, जैसे मैकेनाइजेशन करने की ज़रूरत है एग्रीकल्चर सेक्टर में, in order to make sure कि ये लॉन्ग टर्म पर्पसेस के लिए हमारा जो है एक बेटर अपॉर्चुनिटी फार्मर्स के लिए हो, राइट। तो ये रैशनल दिया गया है for this. But what are the issues that are related with the this particular thing, that is loan waivers, ठीक है। देखिए, I believe that it is a short term measure. आप बिल्कुल इसको इंटेंशनली, अगर इंटेंशन सही होगी तो it is a short term measure, long term तो कभी भी नहीं होगा। स्ट्रक्चरल चेंजेस करके ही लॉन्ग टर्म आप इफेक्ट ले सकते हो, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहला इशू इस पर्टिकुलर इशू चीज़ से क्या होता है, रेप्यूटेशनल कॉन्सिक्वेंसेस। इसका मतलब यही होता है कि लोन देने की वजह से क्या होता है, लोन माफ करने की वजह से क्या होता है, जो क्रेडिट डिसिप्लिन होता है ना, कि हमें लोन दिया है अब उसको पे भी करना है, तो वो जो डिसिप्लिन है वो डिसिप्लिन तभी तक रहता है जब आपको पता है कि पे करना है। आगे बीच में माफ कर दिया गया तो वो डिसिप्लिन बिगड़ जाता है, तो वो जो क्रेडिट डिसिप्लिन है वो डिस्टर्ब हो जाता है while paying the farm loans, ठीक है। वेव करके उसको जो है क्रेडिट डिसिप्लिन जो होता है वो ठीक नहीं रह पाता है। और इसी वजह से क्या है, इसी वजह से जो फार्मर्स जिनको तो ज़रूरत है वो तो उनको तो बेनिफिट हो जाता है, बट बहुत सारे ऐसे फार्मर्स होते हैं जो पे कर पाते हैं, जिनकी कैपेसिटी होती है पे करने की, but they are also somewhere reluctant हो जाते हैं कि why to pay their loans if if we are expecting a waiver from the government, तो why would they पे, है ना, वो क्यों एक प्रॉपरली पे करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो ये है। इसके अलावा free rider problem, free rider problem का मतलब यही होता है कि कुछ फार्मर्स ऐसे होते हैं कि जिनको ज़रूरत ही नहीं होती कि आ, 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 क्या कहते हैं हमें लोन चाहिए, ठीक है, बट वो इसी आशा के साथ लोन ले लेते हैं कि पता तो है कि आगे क्या है, आगे वेव तो मिल जाएगा, आगे लोन में माफ़ी तो मिल ही जाएगी, तो हम लोग दोबारा से लोन ले लेते हैं। तो this will impact the farmers who are genuinely in need of loans. तो ये दूसरा इम्पैक्ट हो गया कि जिनको ज़रूरत भी नहीं है वो भी ले लेते हैं और फिर उनको भी बेनिफिट मिल जाता है, तो उनको ज़रूरत नहीं है बेनिफिट की लेकिन उनको मिल जाता है, ठीक है, ओके। अब उसके बाद decline in the formal access to credit. तो प्रॉब्लम यहाँ पे ये आती है कि जो बैंक्स होते हैं वो अल्टीमेटली बैंक्स होते हैं जो अल्टीमेटली इम्पैक्टेड होते हैं ये सारी जो पॉपुलिस्ट मेजर्स जो गवर्नमेंट करती रहती है। अगर सही इंटेंशन है तो उसको पॉपुलिस्ट कहना गलत है, बट मेजरली आजकल ऐसा ही देखा जाता है कि फार्म लोन वेव कर दिया तो आपको वोट बैंक्स जो है बढ़िया आपका सेटअप हो जाता है, ठीक है। उससे क्या होता है, उससे जो फॉर्मल लेंडिंग के सोर्सेज होते हैं, बैंक्स हो गए, इंस्टीट्यूशंस हो गए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, दे उनकी बैलेंस शीट जो होती है वो बिगड़ जाती है, करेक्ट, उनकी बैलेंस शीट हिल जाती है। तो अल्टीमेटली क्या है, वो कोशिश करेंगे कि नहीं फार्म सेक्टर में लोन देना थोड़ा रिस्की है, यहाँ पे हम लोग कम लेंडिंग करेंगे, हम दूसरे सेक्टर्स में ज़्यादा एक्सपैंड करेंगे। अब वहाँ पे कम लेंडिंग होगी मतलब फार्मर्स को कम पैसा मिलेगा, लोन मिलेगा। अब कम मिलेगा तो फार्मर कहीं ना कहीं से तो लोन लेने की कोशिश करेगा। वहां पे बात आ जाएगी इनफॉर्मल सोर्सेस की। इनफॉर्मल सोर्सेस कौन से, जैसे आपने देखे हैं मनी लेंडर, साहूकार्स, इनका जो नंबर है वो ऑब्वियसली कम हुआ है, लेकिन इस तरीके से ये जो तरीके होते हैं कि फार्म वेव कर दिए, इस वजह से क्या हो गया कि जो फॉर्मल एक्सेस टू क्रेडिट होगा वो लिमिटेड हो जाएगा, और उससे क्या हो जाएगा, that would lead to farmers dependence on informal sector lenders, ठीक है, वो फार्मर्स की डिपेंडेंस बढ़ती जाएगी और इससे क्या हो जाएगा, इससे आगे फॉर्मल सेक्टर जो क्रेडिट होगा वो श्रिंक होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक अनदर इम्पैक्ट है। और आपको पता है इनफॉर्मल सेक्टर लेंडिंग में आपको पता है कि बहुत सारा एक, एक तरीके से एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रहती है, डॉक्यूमेंटेशन नहीं रहती है, उस वजह से बहुत दिक्कतें आती हैं फार्मर्स को, ठीक है। Okay, now next is impact on banking sector. देखिए ओवरऑल इम्पैक्ट जो बैंकिंग सेक्टर पे आज तक पड़ा है वो बहुत ही नेगेटिव पड़ा है because of farm loan waiver, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें पहली तो बात यह है कि मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट तो बोल देती है या पॉलिटिकल पार्टी जीतने से पहले अपने मैनिफेस्टो में लिख देती है कि फार्म लोन वेवर कर दिया जाएगा, वो सत्ता में आती है वो वेव ऑफ कर देती है लोन, ठीक है, माफ कर देती है, और वो जो पैसा है वो पैसा गवर्नमेंट को देना पड़ता है बैंक्स को, ठीक है, वो पैसा गवर्नमेंट को देना पड़ता है बैंक्स को, लेकिन बैंक्स को वो गवर्नमेंट जो है वो इंस्टेंटली पैसा नहीं देती है, ठीक है, वो पैकेजेस में देती है, फिस्कल स्टिमुलस छोटे छोटे पैकेजेस जो है अनाउंस कर दिए बैंकिंग सेक्टर के लिए, तो ऐसा ऐसा ये स्टेट गवर्नमेंट पैसा देती रहती है, बट इन पैकेजेस में देती है, एकदम से नहीं मिलता। इस वजह से क्या होता है, जो बैंक्स होती है वो बैंक्स का जो आगे लोन देने की कैपेसिटी है वो भी कम होती रहती है, क्योंकि उसके पास पैसा आएगा ही नहीं, तो बैंक की खुद की पैसे की कैपेसिटी जो है, लेंडिंग कैपेसिटी लिमिटेड हो जाती है। इससे बैंक का जो है, और ऊपर से आपको पता है कि एनपीएस बढ़ते रहते हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स जो है वो बढ़ती रहती हैं, लेंडिंग कैपेसिटी घटती रहती है। ये सारी चीज़ें जो बैंकिंग सेक्टर के साथ आज के टाइम पे हो रही है। मैं आपको एक डेटा दिखाता हूँ, वो डेटा क्या है, वो डेटा है Indian Council for Research on International Economic Relations, ठीक है। ये डेटा आप जरूर यूज कर सकते हैं। It stated that 2008 का जो आपने पढ़ा होगा, यूपीए गवर्नमेंट ने 2008 को जो फार्म लोन वेव किया था, स्कीम चलाई थी, led to three fold increase in the non performing asset of the commercial banks. तो तीन गुना ज्यादा एनपीएस बढ़ गए कमर्शियल बैंक्स के बिटवीन 2009 टू 10 एंड 12 टू 13। करेक्ट हो गया। तो ये एक डेटा है जो बताता है, ग्लूमी पिक्चर दिखाता है फार्म लोन वेवर की, राइट। सो इससे क्या है, अल्टीमेटली जो है रेटिंग्स ऑफ बैंक्स जो होती है, पर्टिकुलरली बोले तो उनकी गिरती है, कैपेसिटी गिरती है, इस तरीके से सारी चीजें होती हैं, ठीक है। चलिए, सो, मैंने आपको अ, अपना अ, जो फार्म लोन वेव की हिस्ट्री है, we talked about that, recent history है वो बात कर ली, साथ ही साथ हमने रैशनल पढ़ लिया कि क्या इसके पीछे रीजन होता है और इम्पैक्ट देख लिया कि क्या इम्पैक्ट पड़ता है फार्म लोन वेवर की वजह से, ठीक है। इसके ऊपर आप ज़रूर आ, कुछ ना कुछ आप ज़रूर इसके ऊपर क्वेश्चन देख सकते हो। Now next is Punjab introduces postal ballots facility for 80 plus citizen, PWDs and Covid patients, ठीक है। तो इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हम लोग इसको रीड करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल uh, जो पंजाब वोटर्स हैं, जो अभी जो 80 साल के ऊपर हैं, दिव्यांग्स हैं और जो कोविड नाइन्टीन की वजह से इफेक्टेड हैं, वो बेसिकली एक तरीके का पोस्टल बैलेट जो है वो यूज़ कर सकते हैं वोटिंग देने के लिए। ये, ये चीज़ जो है ये की गई है because election commission of India की जो रिवाइज गाइडलाइंस है उसके हिसाब से सेम चीज़ें जो है बताई गई हैं जो पंजाब गवर्नमेंट इंप्लीमेंट कर रही है, ठीक है। अब इन वोटर्स को हम लोग क्या कहेंगे, this is important, these voters would be called as absentee voters. इनको क्या कहा जाएगा, एब्सेंटी वोटर्स कहा जाएगा, ठीक है। तो इसको जरूर याद रखिएगा। और साथ ही साथ E S, E C I, election commission of India की गाइडलाइन के हिसाब से ये बोला गया है कि ये जो एब्सेंटी वोटर्स होंगे, इनको जो पोस्टल बैलेट का यूज करना चाहते हैं, इनको जो है एक एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा रिटर्निंग ऑफिसर को उस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी जिससे वो ताल्लुक रखते हैं, ठीक है। तो इतना सा प्रोसेस है, इसके हिसाब से ये किया जा सकता है। Now it is a good news for Punjab because startup एक एनवायरनमेंट कल्चर को प्रमोट करने के लिए ये चीज़ की गई है कि रिसेंटली सीड फंडिंग की गई है चार तीन लाख रुपए ईच टू चार फोर वेंचर्स, ठीक है। नए नए वेंचर्स हैं, स्टार्टअप्स हैं, उनको तीन तीन लाख रुपया दिया गया है। uh, ऐसे नहीं दिया गया, after a proper scrutinizing everything, state level committee है उसने स्क्रूटनी की प्रोसेस के दौरान और पूरा प्रॉपर चेक करके तीन तीन लाख रुपया दिया गया है फर्स्ट टाइम इन पंजाब, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है कि इसमें ये जो कॉन्सेप्ट यूज किया गया ये कॉन्सेप्ट है स्टार्टअप पंजाब। सो ये जो स्टार्टअप पंजाब है इसमें किया क्या जाएगा, इसमें स्ट्रेंथन किया जाएगा जो स्टार्टअप इकोसिस्टम है पंजाब के अंदर by providing the mentorship, fiscal support provide किया जाएगा, इंक्यूबेशन प्रोवाइड किया जाएगा एंड एक्सेलरेशन सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा स्टार्टअप को, ताकि वो एंड तक वो अपना जो प्रोडक्ट है अल्टीमेटली उसको आउटपुट उसका निकल पाए, ठीक है। सो ये uh, इस इस कॉन्सेप्ट के मद्देनज़र तीन लाख रुपए चार वेंचर्स को दिए गए।
इसके बारे में हम लोग थोड़ा बहुत ये पढ़ेंगे कि स्टार्टअप पंजाब का जो शुरुआत है वो कब हुई, कैसे हुई, वो देख लेते हैं कि 2017 का टाइम है, वहाँ से स्टार्टअप पंजाब जो है वो शुरू किया गया। इसमें यही था कि एक काइंड ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो स्किल डेवलप करना, ठीक है, लोगों के बीच में, और एक startup action plan of government of India, startup India और industrial and business development policy 2017 of the government, Punjab government, the Punjab startup and entrepreneurship development policy को इनिशिएट किया गया था। 2017 का टाइम चल रहा है। इसके अंदर कुछ एम्स, कुछ ऑब्जेक्टिव लिए गए कि लगभग एक हज़ार स्टार्टअप्स को पाँच साल के अंदर फैसिलिटेट करना है, हेल्प करना है, दस इंक्यूबेशन एक्सेलेरेटर्स पंजाब के अंदर सेटअप करने। तो आप इसको पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है आपके एक अंडरस्टैंडिंग के लिए कि इकोनॉमिक्स के अंदर है कि किस तरीके से स्टार्टअप पंजाब जो है कितना प्रोग्रेसिवली काम कर रहा है। उसके रिसेंटली अभी करंट में हमने ये पढ़ लिया कि इस तरीके से पहली बार इनिशिएट किया गया स्टार्टअप पंजाब के तहत तीन तीन लाख रुपए देने का ये जो पूरी प्रोसेस है, तो ये भी ज़रूर है जो आपने इसके अंदर ऐड ऑन कर लेना है, ठीक है। Next is next is something, Punjab जो है it is a worst performing state in the country when it comes to vaccination. When it comes to vaccination the population, vaccination the population in the age category of 60 plus age group. तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, बस एक बार पढ़ लेंगे इसके बारे में। सोशल सोशल हम लोग बात करते हैं ना, सोसाइटी के बारे में हमें ये पता चल रहा है कि क्या आज के टाइम पे वैक्सीनेशन को लेके चल रही है चीज़ें, ठीक है। 60 प्लस एज ग्रुप के अंदर अगर हम लोग बात करें तो कितनी वैक्सीनेशन लगी है, लगभग लगभग 22% लोग जो है पॉपुलेशन 60% से ऊपर के उनको वैक्सीनेशन लगी है। अगर हम लोग नेशनल एवरेज की बात करें तो वो है 30%, 30% है, तो काफ़ी ज़्यादा पीछे है Punjab as far as this vaccination is concern जो 60 प्लस एज ग्रुप के हैं। अगर हम लोग हिमाचल या नेबरिंग स्टेट्स की बात करें तो आपको पता है हिमाचल हैज़ फुली वैक्सीनेटेड, ये हमने पढ़ा भी था कि हिमाचल ने पूरी वैक्सीनेटेड 63% ऑफ इट्स पॉपुलेशन जो है उसको वैक्सीनेट किया है। जम्मू कश्मीर की बात करें 43% है, हरियाणा की बात करें 38% है ऑफ दिस एज ग्रुप, ठीक है। सो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी आपके लिए, काम की है तो ज़रूर इसको देखिएगा। अब दैट इज़ इट. आपका कोई भी सजेशन, कमेंट आपको लगता है, कोई भी आपका डाउट है, इंक्वायरी है, तो you can directly comment on after this video and जो भी uh, इसके रिगार्डिंग कंसर्न है तो we can definitely going to welcome your suggestions. So आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही and I hope to see you in the next class. Thank you.